हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे YouTube channel APNA SAPNA में। दोस्तों, मैं हमेशा की तरह उपस्थित हूं आपके सपनों का हल लेके। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप हमारे YouTube channel APNA SAPNA में नए हैं तो हमारे YouTube channel APNA SAPNA को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाले सपनों का मतलब पता चल सके। तो दोस्तों, आज हम सपने के विषय में बात करेंगे कि अगर आप अपने सपने में कुदाल या फावड़ा चलाते हुए देखते हैं तो यह सपना आपके आने वाले जीवन में क्या प्रभाव डालता है। दोस्तों, सोने के बाद हम कई प्रकार के सपने देखते हैं और सुबह उठने के बाद उसी सपने के बारे में व्याख्या करते हैं, उस सपने के बारे में सोचते हैं कि आखिर जो सपने आते हैं क्यों आते हैं और इन सपनों का क्या मतलब होता है। तो दोस्तों, सपने को लेकर स्वप्न शास्त्र का मानना होता है कि जो भी सपने रात को सोने के बाद देखते हैं वह सपने हमारी भूतकाल की घटी घटनाएं एवं भविष्य में होने वाली घटनाएं को स्वप्न फल के द्वारा दर्शाती है। कुछ सपने में शुभ संकेत देती है, वहीं कुछ सपने में अशुभ संकेत देती है। और ऐसा ही माना गया है सपने में कुदाल या फावड़ा चलाते हुए देखना। दोस्तों, सपने में कुदाल या फावड़ा चलाते हुए देखना यह एक अच्छा और एक बेहद ही शुभ स्वप्न माना गया है। माना जाता है कि आप सपने में कुदाल या फावड़ा चलाते हुए देखते हैं तो आने वाले जीवन में आप जिस भी कार्य के लिए प्रयास कर रहे थे, जिस भी कार्य को आप करना चाह रहे थे, उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी। माना जाता है कि जो सफलता प्राप्त होगी वो आपको मेहनत, काफ़ी मेहनत और काफ़ी मशक्क़त के बाद आपको आपकी सफलता प्राप्त होगी दोस्तों। यानी कुल मिला के यह एक शुभ और एक अच्छा ही स्वप्न माना गया है। वहीं स्वप्न शास्त्र कहता है कि जब भी आपको ऐसे शुभ और अच्छे स्वप्न दिखाई दे तो ऐसे सपने किसी को बताना नहीं चाहिए, किसी के सामने व्यक्त नहीं करनी चाहिए। ऐसा करने से सपने पूरे होने की संभावना कम हो जाती है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। धन्यवाद दोस्तों, एवं नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं दोस्तों।